हेलो फ्रेंड्स, आप सब कैसे हैं? आशा स्वस्थ और मस्त होंगे। आइए आज हम आपको एक ऐसे immunity बूस्टर काढ़े के बारे में बताएँगे जो हर तरह की सर्दी, खांसी, सर्दी के बुखार को दूर करता है। जी हाँ दोस्तों, ये आजमाया हुआ काढ़ा है। यदि आप चैनल पर नए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोग स्वयं को स्वस्थ रख सकें और सर्दी, खांसी और बुखार को दूर भगा सकें। काढ़ा बनाने की विधि देखिए। सबसे पहले आपको ताज़ी जो हरी चीज़ें लेनी है वो है तुलसी पत्ता और गिलोय। ये दो चीज़ें आपको ज़रूर चाहिए। बाकी चीज़ों को आप प्रतिदिन कूटें या एक आप उसका पाउडर भी बना के रख सकते हैं। वो है छोटी पीपल, दालचीनी और लौंग तथा काली मिर्च। इन सब चीज़ों का आप पाउडर बना के रख सकते हैं। इसके लिए 100 ग्राम पीपली छोटी वाली लें, 100 ग्राम काली मिर्च, 100 ग्राम दालचीनी और 50 ग्राम लौंग लें। अगर अदरक ना डालना चाहे तो आप इसकी जगह सौंठ का प्रयोग कर सकते हैं। फिर इनको मिक्सी में डालकर पाउडर बना लें और इस पाउडर का एक छोटी चम्मच जब भी आप काढ़ा बनाएं, गिलोय और तुलसी पत्ता ये सब डालकर तब आप इसका एक छोटा चम्मच उसमें डाल लें। हल्दी भी एक चुटकी डालें यदि आपके पास हरी हल्दी नहीं है तो। फिर उसके बाद आधा लीटर पानी आप भगोने में उबलने के लिए चढ़ा दें। जब ये थोड़ा सा रह जाए फिर इसको छान लें। ये immunity बूस्टर काढ़ा आपको ज़्यादा मात्रा में नहीं लेना है। सपोज आपने आधा लीटर रखा है तो इसमें जो भी एक बचेगा 250 ग्राम काढ़ा, वह आप चार पांच लोगों की खुराक मान लें। चार पांच लोग उसको थोड़ा थोड़ा करके पिएं। बच्चे हैं तो उन्हें कम मात्रा में दें, बड़े बूढ़ों को और अडल्ट लोग ज़्यादा ले सकते हैं। बट ये हर उम्र के हर लोगों के लिए फ़ायदेमंद है। सर्दी खांसी दूर भगाएं, स्वस्थ रहें, मस्त।